आप सभी को मेरी तरफ से प्यार भरी राधे राधे। 17 april 2020 के इंपॉर्टेंट Current Affairs लेके आपके आगे हाजिर हूं मैं। मेरा नाम है सुनील, स्वागत करता हूं आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल स्टार एजुकेशन में। अगर आप मुझसे सोशल मीडिया पे कनेक्ट होना चाहते हैं तो व्हाट्सएप नंबर से कनेक्ट हो सकते हैं, या मेरे द्वारा पढ़ाई गई किसी भी पीडीएफ फाइल का जो है आप लिंक चाहते हैं तो आप मेरे Telegram channel Sunil star sir को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यही मेरा फेसबुक पेज है, प्लीज आप फेसबुक पे जाके भी सुनील स्टार सर वहां पे भी जाके सर्च कर सकते हैं। मेरे द्वारा पढ़ाई गई वीडियोस वहां पे भी आपको मिल जाया करेंगी। कोरोना वायरस की दुनिया भर के केसेस की बात करता हूं तो अभी तक जो है वो इक्कीस लाख चौसठ हजार नौ सौ सतासठ हो चुके हैं और मरने वालों की संख्या जो है वो एक लाख चवालीस हजार तीन सौ तेरह हो चुकी है और होने वालों की संख्या भी लगभग साढ़े पांच लाख के आसपास पहुंचने वाली है। अब बात करता हूं मैं दुनिया भर में अमेरिका की बात करें तो अमेरिका के जो केसेस है वो साढ़े छह लाख को भी क्रॉस करके छह लाख सतासठ हजार पांच सौ बहत्तर केसेस जो हैं वो हैं और एक दिन के अंदर जो है वो बीस हजार के आसपास नए केसेस आ रहे हैं और मरने वालों की संख्या तैंतीस हजार क्या बल्कि अब मैं कहूंगा चौंतीस हजार ही हो चुकी होगी जब तक आप इस वीडियो को देख रहे होंगे। दूसरे पे स्पेन है, फिर इटली है, फिर तीसरा फ्रांस है, चौथा जर्मनी, यूके, चाइना। चाइना की स्थिति तो ठीक ठाक ही है बनी हुई। अभी धीरे से या यूं कह दीजिएगा थोड़े दिनों के अंदर अंदर ईरान और टर्की जो है चाइना को क्रॉस करने वाले हैं। हमारे भारत की स्थिति अगर हम देखना चाहें तो भारत के अंदर तेरह हजार चार सौ तीस कंफर्म केसेस हैं और मरने वालों की संख्या चार सौ अड़तालीस है। महाराष्ट्र के अंदर सबसे ज्यादा केसेस एक दिन के अंदर दो सौ छियासी आए थे और अभी टोटल महाराष्ट्र के अंदर बत्तीस सौ दो केसेस हैं। हमारा क्विज का पहला क्वेश्चन है कि प्रतिवर्ष हिमाचल दिवस कब मनाया जाता है? तो हर साल हिमाचल दिवस मनाया जाता है 15 अप्रैल को। सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक है। हिमाचल प्रदेश को देवभूमि के नाम से भी पुकारा जाता है और हिमाचल प्रदेश की स्थापना 15 अप्रैल को हुई थी, ठीक है। इसी वजह से हिमाचल दिवस 15 अप्रैल को मनाया जाता है। 15 अप्रैल 1948 को जो है वो हिमाचल प्रदेश की स्थापना हुई थी, एक राज्य के रूप में इसे गठित किया गया था। इस दिन प्रदेश भर में जिला स्तर पर कार्यक्रम वगैरह आयोजित किए जाते हैं, लेकिन इस बार कोरोना संकट के चलते हुए कोई भी कार्यक्रम जो है वो नहीं किया गया। हिमाचल प्रदेश की राजधानी एक है शिमला, एक है धर्मशाला। सर्दियों के दौरान जो राजधानी रहती है वो धर्मशाला और गर्मियों के दौरान जो राजधानी रहती है वो शिमला। वैसे ऑफिशियल राजधानी शिमला है, अगर दोनों ऑप्शन में ना मिले तो आपको। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर है, ये भी आप याद रखिएगा। कमेंट सेक्शन में आप लिख के मुझे ये बताइएगा कि हिमाचल प्रदेश के गवर्नर का नाम क्या है। आप सभी से मेरा ये कहना है कि आप अपनी एक हैबिट डाल लीजिएगा, अपने अपने अंदर एक आदत डाल लीजिएगा कि हर रोज Current Affairs देखना ही है।
देखिएगा, हर रोज पढ़ने से यूं होगा, मैं ये मानता हूं अच्छे तरीके से कि आप जब पढ़ते हैं तो आपके इतने सारे डेटा याद नहीं रहता, किसी के भी नहीं रह सकता इतना याद। हम विवेकानंद तो है नहीं कि याद रह जाए, मुझे भी नहीं रह सकता इतनी चीजें याद, भी मैं रोज पढ़ा रहा हूं फिर भी याद नहीं रह सकता। लेकिन हाँ, एक बात पक्की कह सकता हूं कि पेपर में बैठेंगे और अगर पढ़े हुए क्वेश्चन है ये सारे, इनमें से रिलेटेड कोई भी अगर आएगा तो ऑप्शन देखते तुरंत याद आ जाएगा। तो ये वो जरूरी नहीं है कि आपको रट्टा मारना है, आपको टिप्स पे याद रखना है, यहाँ समझना है आपको, ताकि जो भी चीज आप पढ़ो वो सारी की सारी ऑप्शन देख के आप उसे ठीक कर पाओ। तो मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि आप अपने हर रोज सुबह उठते ही आपको वीडियो देखने का जो है वो हैबिट डाल लेना चाहिए। हरियाणा Current Affairs मैं आप लोगों के लिए स्पेशली बना रहा हूँ, वो भी यूट्यूब पे भी बल्कि पर डे कोई नहीं पढ़ा रहा है, ठीक है, पर मंथ वगैरह करके तो सारे चलो करवा ही रहे हैं। पर डे पढ़ने से ये होगा कि आपका पर मंथ अपने आप ही कवर हो ही जाएगा। खैर हम पर मंथ की सीरीज भी लेके आएंगे आपके लिए, तो प्लीज आप उस पर डे Current Affairs को पढ़िएगा ताकि आपके आने वाले हरियाणा के कितने भी पेपर कोई भी हो तो आप उनको अच्छे से लगा पाएं। तो आप अपने रोज डाल, आदत डालिएगा, कोई बहुत ज्यादा लंबी वीडियो तो होती नहीं है, दस दस बारह बारह मिनट की वीडियो होती है, तो आप इन्हें फास्ट करके भी देख सकते हैं। इनका लिखना भी आपको इतना जरूरी नहीं होता, क्योंकि आप लिखना चाहें तो चलो लिख सकते हैं, लेकिन फिर भी इनका पीडीएफ फाइल भी आपको मैं प्रोवाइड करवा ही देता हूं। अगला सवाल है हमारा कि किस देश के महिला क्रिकेट टीम ने 2021 में होने वाले विश्व कप के लिए क्वालिफाई कर लिया है? तो 2021 में होने वाले वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई किया है हमारे भारत देश की क्रिकेट टीम ने ही, यानी कि ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक है। अभी देखो वैसे तो कोरोना वायरस का संकट चल रहा है, लेकिन इसी के अलावा भारत के अलावा जो है चार देशों ने भी क्वालिफाई किया, जिसमें न्यूजीलैंड है, इंग्लैंड है, ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका की टीमें हैं। इसकी जानकारी दी गई थी बीबीसी ने। बीबीसी ने ट्वीट करके बताया था कि टीम इंडिया के विश्व कप में जगह बनाने का फैसला आईसीसी की महिला चैंपियनशिप टेक्निकल कमेटी द्वारा जो है वो किया गया है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, तो किस देश के विमानन मंत्रालय ने ऑपरेशन लाइफलाइन उड़ान लॉन्च किया है? तो ऑपरेशन लाइफलाइन उड़ान लॉन्च किया है, ये भी हमारे प्यारे भारत देश ने ही किया है। डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। इस ऑपरेशन के तहत कोविड नाइनटीन के कारण जो भी राष्ट्रव्यापी या पूरे भारत का लॉकडाउन हुआ है, इसके बीच में देश के विभिन्न हिस्सों में आवश्यक चिकित्सा सुविधाएं पहुंचाने के लिए उड़ानें संचालित की जा रही है। इस उड़ानों का संचालन जो है वो एयर इंडिया, अलायंस एयर और भारतीय वायुसेना, पवन हंस और बहुत सारे निजी कैरियर्स जो है वो कर रहे हैं। इसके तहत राज्य और केंद्र शासित प्रदेश की सरकारें जो है वो भी आवश्यक जरूरतें जैसे एंजाइम्स है, चिकित्सा उपकरण है, प्रशिक्षण किट है, पीपीई, पीपीई का मतलब है पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट, ठीक है, पीपीई, मास्क, दस्ताने वगैरह इनकी भी आपूर्ति करवा रही है।
आगे बढ़ता हूं तो हाल ही में किस देश ने एंटी शिप मिसाइल का प्रशिक्षण किया है? तो अभी हाल ही में एंटी शिप मिसाइल का प्रशिक्षण किया है उत्तर कोरिया ने। ये ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा। देखो ये तो कुछ भी कर सकता है भाई, ठीक है, ये तो कुछ भी कर सकता है। आ, मैंने एक वीडियो देखा था इनका, पता नहीं वो सच कितना है झूठ है, कि एक दिन कोरोना वायरस के तीन पता नहीं चार पॉजिटिव केस मिले, अगले दिन जीरो जीरो हो गए, तीनों चारों को उड़ा दिया, ठीक है। अब पता नहीं कितना हद तक ठीक है वो। उत्तर कोरिया ने 14 अप्रैल 2020 को जो है समुद्र में कम दूरी की एंटी शिप क्रूज मिसाइल जो है, जो हवा से लेकर सतह तक मार करने वाली मिसाइलें जो है वो दागी है। इन मिसाइल का जो रेंज है वो है 150 किलोमीटर का। और दक्षिण कोरिया हथियारों के अनुसार दक्षिण उत्तर कोरिया में कई सारी मिसाइलों का जो है वो प्रशिक्षण किया जा रहा है। दक्षिण कोरिया के अनुसार हाल ही में उत्तर कोरिया की वायुसेना ने जो है वो भी ग्रोथ आया है पहले के मुकाबले, जो है एविएशन डिपार्टमेंट ने भी इंक्रीज किया है। नॉर्थ कोरिया को मैप में देखिएगा आप लोग, यहाँ की करेंसी जो है वो है नॉर्थ कोरियाई वॉन। दक्षिण कोरिया की करेंसी भी साउथ कोरियाई वॉन है, करेंसी एक जैसी है। यहाँ की राजधानी है प्योंगयांग और यहाँ के नेता तो आप जानते ही हैं जिम कॉम यिंग। और यहाँ की बात करता हूं मैं साउथ कोरिया की, साउथ कोरिया की राजधानी सियोल है। एक इंपॉर्टेंट सवाल है कि उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया के बीच की एक लाइन है ये, इस लाइन का नाम है 38 पैरेलल। ये आप याद रखिएगा जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। जैसे भारत और पाकिस्तान की लाइन रेड क्लिफ है या भारत और चीन की लाइन मैकमोहन है, वैसे उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया के बीच की लाइन को 38 पैरेलल के नाम से पुकारा जाता है। अगला सवाल है हमारा कि कौन सा एप्लीकेशन है जो मात्र तेरह दिनों में दुनिया का सबसे ज्यादा डाउनलोड किए जाने वाला एप्लीकेशन बन गया? तो दुनिया का सबसे ज्यादा डाउनलोड किए जाने वाला एप्लीकेशन बन गया है आपका आरोग्य सेतु। डी ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा। आरोग्य सेतु आप सभी को जान, जानते ही होंगे, ये हेल्थ चेकअप के लिए है। जैसे अगर एग्जांपल से हम लोग कहीं इसमें ब्लूटूथ ऑन रहेगा, लोकेशन ऑन रहेगी और किसी भी कोरोना पॉजिटिव केस के आसपास भी जाते हैं तो इसमें अलर्ट हो जाएगा, और अगर हम सेफ हैं तो ग्रीन रहेगा और अगर अनसेफ रहते हैं तो ये येलो कलर में जो है वो शो होने लग जाएगा। अभी तेरह दिनों के अंदर अंदर जो है इसे 50 मिलियन से भी ज्यादा लोगों ने जो है वो डाउनलोड कर लिया, जो कि अब तक दुनिया में किसी भी एप्लीकेशन ने या निकट भविष्य में भी कह सकता हूं किसी एप्लीकेशन ने इतना ग्रो करना इतना आसान नहीं है। आगे चलता हूं मैं तो the ministry of tourism has launched a new web series what is called. अभी मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म जो है उन्होंने एक नई वेब सीरीज लॉन्च की है, उस वेब सीरीज का नाम क्या है? उस वेब सीरीज का नाम है देखो अपना देश। ये ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा, देखो अपना देश। पर्यटन मंत्रालय ने इसे 14 अप्रैल 2020 को जो है वो शुरू किया है। इस वेब सीरीज या वेबिनार श्रृंखला का मतलब ये है कि कई स्थलों और संस्कृतियों के बारे में जो है वो जानकारी ली जा सके।
The Ministry of Home Affairs issued an advisory calling which among the following app as unsafe. जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर है उन्होंने हाल ही में एक सलाह देते हुए कहा है कि इनमें से वो कौन सी एप्लीकेशन है वो उतनी ज्यादा सेफ नहीं है, डेटा वगैरह से रिलेटेड बात की जाए तो। तो एप्लीकेशन है जूम एप्लीकेशन। जूम एप्लीकेशन वो एप्लीकेशन है जो एक साथ मल्टीपल लोगों के साथ में वीडियो कॉलिंग की जा सकती है, 100 लोगों के साथ की जा सकती है, इसको बढ़ा के 500 लोगों तक भी किया जा सकता है। प्रेजेंट में स्कूल वगैरह में इसका यूज किया जा रहा है बच्चों को पढ़ाने के लिए। 16 अप्रैल को पूरे देश में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो 16 अप्रैल को पूरे देश में मनाया जाता है भारतीय रेल परिवहन दिवस, क्योंकि आप सभी को पता है कि भारत के अंदर 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को पहली रेलगाड़ी चली थी। 2019 या 20 के अंदर बात करता हूं तो कुछ तब से लेके आज तक जो है ये काफी सारा चेंजेस आया है। और पहली रेलगाड़ी चली थी मुंबई से लेके ठाणे के बीच में चली थी और 34 किलोमीटर चली थी ये। हाल ही में किस कंपनी ने स्थानीय स्टोर्स की जानकारी देने के लिए नियर बाय स्पॉट एप्लीकेशन जो है वो लॉन्च किया है? तो नियर बाय स्पॉट एप्लीकेशन जो है वो जारी किया है गूगल ने। डी ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा। ये क्या है कि ये एप्लीकेशन लोकेशन की आसपास के खुले किराना स्टोर के बारे में जानकारी देगा कि कौन कौन सा लोके, लोकेशन पे, किस किस लोकेशन पे कौन कौन सा किराना स्टोर जो है ओपन है। एप्लीकेशन को लॉन्च किया है तो गूगल के सीईओ का नाम है सुंदर पिचाई और गूगल का जो अल्फाबेट कंपनी है ये मदर कंपनी है, इसके सीईओ भी सुंदर पिचाई है जो कि इंडिया तमिलनाडु के रहने वाले हैं। हाल ही में किस राज्य सरकार ने कॉमिक पाठ्य पुस्तकों का इलेक्ट्रॉनिक संस्करण जो है वो जारी किया है? तो कॉमिक पाठ्य पुस्तकों का जो है इलेक्ट्रॉनिक संस्करण जो है वो जारी किया है मणिपुर राज्य ने। बी ऑप्शन सही है। कक्षा तीसरी, चौथी और पांचवी के लिए जो ये किया है इलेक्ट्रॉनिक संस्करण का मतलब है इसे टीवी या ऑनलाइन माध्यम से जो है जितनी भी किताबें हैं उनको ऑनलाइन माध्यम से जो है पढ़ाया जा सके, करवाया जा सके। मणिपुर को आप मैप में देख पा रहे होंगे। मणिपुर की राजधानी जो है वो इम्फाल है। मणिपुर की जो गवर्नर है उनका नाम डॉक्टर नजमा हेपतुल्ला है और मणिपुर के जो मुख्यमंत्री है उनका नाम है एन बीरेन सिंह। हाल ही में किस राज्य में कोविड 19 से संक्रमित मरीजों को कोबोट रोबोटिक्स भोजन और दवाएं दे रहा है? तो कोबोट रोबोटिक्स और भोजन और दवाएं दे रहा है झारखंड राज्य है। डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। इस रोबोट से क्या है ताकि पर्सन एग्जांपल से बात की जाए कि ह्यूमन ट्रांसमिशन है ये वायरस तो करके कोई टच ना हो और दूर से ही जो है उसको ट्रांसमिशन किया जा सके और ह्यूमन जो है उनकी भी कम जरूरत पड़े, क्योंकि अगर इंसान जाएगा तो जो है वो वायरस फैलने का भी ज्यादा खतरा होगा। झारखंड को देखें मैप में तो ये नजर आ रहा होगा, झारखंड की जो स्थापना हुई थी वो 15 नवंबर 2000 को हुई थी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन है, राजधानी रांची है और जनसंख्या 3.19 करोड़ है।
हाल ही में कोविड 19 के इलाज के लिए किस राज्य ने आयुर्वेद का इस्तेमाल जो है वो शुरू किया है? तो आयुर्वेद का इस्तेमाल शुरू किया है हाल ही में गोवा राज्य ने। गोवा का यह कहना है कि आयुर्वेद से जो है ये वायरस है ये जड़ से खत्म हो सकता है, बाकी इसका इलाज जो है वो कहीं पे भी नहीं है। गोवा के जो मौजूदा मुख्यमंत्री उनका नाम है प्रमोद कुमार सावंत, उन्हीं का ये इनिशिएटिव है। राज्यपाल यहाँ का है, यहाँ के हैं सत्यपाल मलिक और राजधानी जो है वो पणजी। मैप में आपको छोटा सा नजर आ रहा होगा ये। गोवा के अंदर एक एम एम टी है, मुर्मू गांव पोर्ट ट्रस्ट, एमएमपीटी कह सकते हो इसे आप लोग, मुर्मू गांव पोर्ट ट्रस्ट, जो कि गोवा के अंदर ही पड़ता है। चलिएगा, इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। ये वीडियो कैसा लगा आपको अपने दोस्तों तक शेयर जरूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और कमेंट भी कीजिएगा। Thank you. कल सुबह फिर मिलता हूं आपके साथ में फिर एक लेटेस्ट अपडेट के साथ में।